हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए Chocolate Icecream की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है। आप बाज़ार जैसी क्रीमी, टेस्टी और एकदम Professional ice cream घर पर ही तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। Chocolate Icecream बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है, इसमें एक कप दूध डाल देंगे। ये फुल फैट दूध है, यानी full cream दूध है। आप उबला हुआ या कच्चा कोई सा भी ले सकते हैं और अगर वेट में नापेंगे तो ये ढाई सौ एम एल दूध है। इसके साथ ही हम इसमें एक चौथाई कप milk powder डाल देंगे और साथ ही इसमें एक चम्मच cornflour डाल देंगे। इसे कॉर्न स्टार्च भी कहते हैं। इसके साथ ही हम इसमें तीन चम्मच cocoa powder डाल देंगे। इससे इसमें बहुत ही बढ़िया चॉकलेटी फ्लेवर आ जाता है। और अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए, दूध में ये सभी कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम इसे गैस पर रख देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और इसे लगातार इस तरीके से चलाते रहेंगे। कढ़ाई के हर कोने में हम करछी को इस तरह से अच्छे से चलाएंगे ताकि कहीं से भी नीचे ना लग जाए, क्योंकि हमने इसमें जो cornflour और साथ ही cocoa powder डाला है वो जल्दी से नीचे लग सकता है। तो बस आप ध्यान रखें, गैस का फ्लेम लो रखें और इसे लगातार इस तरीके से चलाते रहें। और तकरीबन चार से पाँच मिनट हो चुके हैं इसे पकाते हुए। तो मैं इसमें अब यहाँ पर चीनी डाल रही हूँ। ये सत्तर ग्राम चीनी है। अगर आप कप से नापेंगे तो वन थर्ड कप चीनी है। आप चाहें तो इसकी जगह condensed milk भी डाल सकते हैं। और इसे डालकर वापस अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। चीनी डालने के बाद मैंने इसे दो से तीन मिनट के लिए और पका लिया है। और अब हम इसमें यहाँ पर 50 ग्राम डार्क कंपाउंड chocolate डाल देंगे। ये chocolate डालना टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, पर अगर आप ज़्यादा चॉकलेटी फ्लेवर पसंद करते हैं तो आप इसे ज़रूर डाल दें। और इसे डालकर हम वापस एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जो दूध है ऑलरेडी गर्म है, तो इसमें जब आप chocolate डालेंगे तो ये अच्छे से इसमें मेल्ट हो जाएगी। बस आप इसे लगातार इस तरीके से चलाते रहें। और ये देखिए, टोटल दस मिनट हो चुके हैं इसे पकाते हुए। मुझे लो फ्लेम पर मैंने इसे पकाया है और इसमें एक उबाल आ चुका है, तो बस ये तैयार है। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम गैस से नीचे उतार लेंगे। गैस से नीचे उतारने के बाद भी हम इसे इस तरह से चलाते रहेंगे और इसे पहले रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। और देखिए, जैसे ही हल्का सा ठंडा हुआ है तो मैं इसे इस बोल में ट्रांसफ़र कर दूंगी और अब इस बोल को मैं फ्रिज में रख दूंगी ताकि ये जो मिक्सचर है हल्का सा ठंडा हो जाएगा। अब एक बोल में हम एक कप ठंडी whipping cream ले लेंगे। ये नॉन डेयरी whipping cream है जो हम केक बनाने में यूज़ करते हैं, बिल्कुल वही क्रीम है ये। आप चाहें तो इसे हैंड विस्कर से भी अच्छे से विप कर सकते हैं, पर इसमें टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है, तो इसलिए मैं इसे इलेक्ट्रिक मिक्सर से विप कर रही हूँ। और तकरीबन तीन से चार मिनट ही लगे हैं। ये देखिए, जो क्रीम है अच्छे से विप हो चुकी है और इसमें देखिए स्टिफ पीक्स बन रहे हैं। और अगर मैं इस बोल को उल्टा करती हूँ तो इसमें से क्रीम बिल्कुल भी नहीं गिरती है, तो it means ये बिल्कुल परफेक्टली विप हुई है। ये हमारा chocolate और दूध का मिक्सचर भी हल्का सा ठंडा हो गया है, तो अब हम इसे भी इस विप की हुई क्रीम में डाल देंगे। और अब हम इसे क्रीम के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी एक बार दोबारा से इसको थोड़ा सा विप कर लेंगे। और ये देखिए, ये हमारा Chocolate Icecream का जो मिक्सचर है यानी बेस है तैयार हो चुका है। और अब मेरे पास एक कांच की सर्विंग डिश है, इसमें मैं सेलोफेन शीट लगा रही हूँ इस तरीके से। आप चाहें तो इसमें फॉइल पेपर भी लगा सकते हैं, या फिर आप घर के किसी भी बर्तन में, डिब्बे में आइसक्रीम को सेट कर सकते हैं। अब मैं इसमें पहले थोड़े से Chocolate chips डाल रही हूँ। ये डालना टोटली ऑप्शनल है, आप इसके बिना भी आइसक्रीम बना सकते हैं। और अब इसके ऊपर ये आइसक्रीम का मिक्सचर डाल देंगे और चम्मच से इसे लेवल कर देंगे इस तरीके से। और ये जो एक्स्ट्रा सॉलिफिन शीट हमने रखी थी इसी से ही हम इसे कवर कर देंगे। और अब इसे फ्रीज़र में रख देंगे पूरी रात के लिए और आप फ्रीज़र का टेम्परेचर बढ़ा दें ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगी। बाकी का बचा हुआ मिक्सचर मैं इन डिस्पोजेबल कप्स में डाल रही हूँ। और अब हम इसे चम्मच से ऊपर से हल्का सा लेवल कर देंगे और इसके ऊपर Chocolate chips डाल देंगे और इन्हें फॉइल पेपर से कवर कर देंगे और इन्हें भी फ्रीज़र में रख देंगे तकरीबन सात से आठ घंटे के लिए, या फिर आप इसे ओवरनाइट रख दें। और ये देखिए हमारी आइसक्रीम कितने अच्छे से सेट हो गई है। अब हम इसे इस तरीके से बाहर निकाल लेंगे और ट्रे में निकाल लेंगे। और अब हम Chocolate ice cream को इस तरीके से पीसेस में काट लेंगे। और देखिए आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारी आइसक्रीम सेट हुई है। बहुत ही क्रीमी, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप बाज़ार से भी ज़्यादा अच्छी, हाइजीनिक और बहुत ही सस्ते में इस तरीके की आइसक्रीम्स तैयार कर सकते हैं। इससे पहले भी मैंने आपके साथ बहुत सारी आइसक्रीम की रेसिपी शेयर की हैं जिन्हें आप लोगों ने बहुत पसंद किया है। आइसक्रीम का टेस्ट बहुत ही बढ़िया और बहुत ही शानदार है और इसमें जो Chocolate chips का हल्का सा क्रंच आ रहा है वो इसके टेस्ट को और बढ़ा देता है। और ये जो हमने डिस्पोजेबल कप्स में आइसक्रीम सेट की थी, ये देखिए कितने अच्छे से सेट हो गई है और इसका जो टेक्सचर है और आप लुक देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया, बहुत परफेक्ट है। तो फ्रेंड्स आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बेहद पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए।